एक वीवर ने कमिल बॉक्स में पूचा है कि B का पूरा यूज बताएं यानि हम कैसे समझे कि B कहा कहा इस्तिमाल किया जाता है तो आईए फ्रेंड्स उनकी कन्फ्यूजन को खत्म करते हैं B का पूरा इस्तिमाल हम दो हिस्सा में सीखेंगे पहला हिस्सा हुआ होगा जहां हम सीखेंगे कि B का इस्तिमाल हम होना रहना बनना के लिए करते हैं और वहीं दूसरी तरफ हम दूसरे हिस्से में सीखेंगे कि B का मतलब रहना होना बनना नहीं होता है जैसा कि आप जानते हैं B एक main word जिसका मतलब होता है रहना होना बनना तो जहां कहीं भी आपके sentence में रहना होना या बनना लिखाओ वहाँ पर आप B का इस्तिमाल कर सकते हैं चाहें आपके sentences में will का इस्तिमाल हो या can का, may का इस्तिमाल हो या might का, would का इस्तिमाल हो या should का, अगर आपके sentences में रहना होना बनना आया है तो वहाँ पर आप भी का इस्तिमाल कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं आए इस बात को examples में एक एक करके समझें, आए सबसे पहले will का concept समझ है future वाले sentences, यानि गागी वाले sentences में कई ने कंब समय compens to catch of 5, तो iseसे समएड़ने के सबसे आसान तरीका है, अगर आपकेم sentence में रहना होना तर्थ अब्र भी का इस्तमाल करें और आपके sentence में रहना होना या बणना नहीं लिखा हैuffy का इस्तमाल करें जैसे मैं आऊंगा इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे आई विल कम यहां मेरे सेंटेंस में रहना होना बनना नहीं लिखा है इसलिए मैंने विल के बाद भी का इस्तिमाल नहीं किया लेकिन अगर आपको कहना हो मैं खुश रहूंगा तो इस सेंटेंस के लिए आप तो एस sentence के लिए आप कहेंगे C will pass the examination यहाँ आप देख सकते हैं आपके sentence में विल के बाद B का इस्तेमाल नहीं किया गया है क्योंकि आपके हिंदी sentences में कहीं रहना होना या बनना नहीं लिखा है लेकिन माल नीजी अगर आपको कहना हो वो कामियाब होगी तो एस sentence के लिए आप कहेंगे C will be successful अब यहाँ आप देख सकते हैं आपके sentence में विल के बाद आया है B क्योंकि आपके हिंदी sentence में आया है रहना तो फ्रेंट्स उम्मीद करता हूँ कि आपको विल का concept समझ में आया कि विल के बाद आप B लिख सकते हैं तो सुट वाले sentence में आप B का इस्तिमाल कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं रूल वही है कि अगर आपके हिंदी sentence में रहना बनना होना आया है तो आप करें अगर आपके sentence में रहना होना बनना नहीं है तो आप न करें जैसे आपको वहाँ जाना चाहिए तो इस sentence के लिए आप कहेंगे You should go there यहाँ आपके sentence में शूट के बाद B का इस्तिमाल नहीं है क्योंकि आपके हिंदी sentence में कहीं राना होना बनना नहीं लिखा है लेकिन अगर आपको कहना पड़े आपको इमानदार होना चाहिए तो इस sentence के लिए आप कहेंगे अब यहाँ आप देख सकते हैं कि आपके sentence में suit के बाद आया है be क्योंकि यहाँ आपके हिंदी sentence में आया है वोना अगर आपको कहना हो आपको English सीखना चाहिए तो इस sentence के लिए आप कहेंगे यू सुट लर्ण English यहाँ आपके sentence में suit के बाद b का इस्तिमाल नहीं हुआ है लेकिन अगर कोई आपसे कहे आपको मेहनती होना चाहिए तो इस sentence के लिए आप कहेंगे you should be laborious यानि आपको मेहनती होना चाहिए जैसा कि आप देख सकते हैं इस sentence में suit के बाद b का इस्तिमाल हुआ है क्यूंकि आपक sentence में रहना होना बनना है तो आप इस्तिमाल करें लेकिन अगर आपके sentence में रहना होना बनना नहीं है तो आप इस्तिमाल न करें आई एक तो एक्जामपल में पर देख लें अगर आपको कहना हो तुम जा सकते हो तो इस sentence के लिए आप कहेंगे you may go लेकिन अगर आपको कहना ह वह कमरे में हो सकती है तो इस sentence के लिए आप कहेंगे see maybe in the room यानि वह कमरे में हो सकती है यहाँ आप देख सकते हैं पहले sentence में मैंने में के बाद भी का इस्तिमाल नहीं किया जबकि दूसरे sentence में मैंने में के बाद भी का इस्तिमाल किया ऐसा इसलिए क्योंकि पहले sentence में कहीं भी रहना होना बनना नहीं लिखा है, जबकि दूसरे sentence में आया है होना, इसलिए मैंने B का इस्तेमाल किया, अगर आपको कहना हो, तुम वह काम कर सकते थे, तो इस sentence के लिए आप कहेंगे, you could do that work, यहां कुट के बाद B का इस्तेमाल नही आप देख सकते हैं कुट के बाद मैंने बोला B, क्योंकि आपके हिंदी sentence में आया है होना, तो फ्रंस उमीद करता हूँ आपको पहला concept समझ में आया, कि एक sentence में आप B का इस्तेमाल तब करते हैं, जब आपके sentence में लिखा हो, रहना होना या बनना, लेकिन अगर आपके sentence में रहना होना बनना नहीं लिखा है, तो आप B का इस्तेमाल न करें, आईए अब दूसरे point में बात करें, आपको बहुत सारे ऐसे sentences देखने को मिल सकता है, जहां आपके sentence में लिखा होगा B, लेकिन इस तरह के sentences में B का कोई meaning नहीं होता है, जैसे मान लिजे अगर लिखा हो, इ इसे किया जाना चाहिए, he will be beaten, इस sentence का meaning है उसे पीटा जाएगा, इन दोनों sentence में B का इस्तेमाल हुआ, लेकिन इन दोनों के हिंदी sentence में कहीं भी रहना होना बनना नहीं आया, अगर लिखा हो, उसे बुलाया जा सकता है, तो इस sentence के रिए आप कहेंगे, C may be called, उसे मदद किया जा सकता है, he may be helped, तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं, इन दोनों sentence में B का इस्तेमाल है, लेकिन हिंदी sentence में कहीं भी रहना होना बनना नहीं आया है, ऐसा क्यों, तो फ्रेंट्स यहाँ पर मैं आपको एक बात बताऊँ, अगर आप उबात याद रख ऐसी voice कहते हैं, यानि passive के sentences में third form के पहले आये B का कोई meaning नहीं होता, जिसे याद रखने का यही तरीका सबसे अच्छा है, कि अगर वोग के third form के पहले आपको भी नजर आए, तो फिर आपको समझ लेना चाहिए, यहां B का कोई meaning नहीं है, यह बी सिर्फ rule के तहत आ रहा है, यहां इसका meaning रहना होना बनना नहीं है, तो फ्रेंट्स आप यहां देख सकते हैं, इन सभी sentences में B third form के पहले आया है, इसलिए इन सभी sentences में B का कोई meaning नहीं है, तो फ्रेंट्स उम्मीद करता हूँ, यह topic आपको शांदार तरीके से समझ में आया, अगर आपके पास भी कोई question है, तो आप comment box में type करें, मैं जल्द आपके question पर video बनाऊँगा, फिर मिलेंगे कुछ और अच्छा lessons के साथ अब तक के लिए, बाए